Hello friends, welcome to taste in kitchen 24। आज हम बनाएंगे shadiyowalagajarkahalwa। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा और ना इसमें हमने मावा डाला है, खोया कुछ नहीं डाला है इसमें, तो आप भी इसे आराम से बना लेंगे और लास्ट तक इस रेसिपी को देखेंगे तो आपको इस ये बनाना बहुत आसान लगेगा। तो हमने गाजर ले लिए हैं एक किलो, उनको छीलकर हमने अच्छे से और धोकर और घिस लिया है। तो आप मोटी तरफ से इसको ग्रेट करेंगे, घिसेंगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको घिसने में। ये हमने एक किलो गाजर घिस लिए थे, इसको हमने कढ़ाई में ले लिया है और इसमें मैंने पौन किलो दूध डाला है। एक किलो गाजर में मैंने पौन किलो फुल क्रीम दूध लिया है, आधा किलो से ज़्यादा। तो आप चाहें तो घी डालकर पहले गाजर को थोड़ा सेक लें, थोड़ी देर फ्राई कर लें घी में, वरना तो आप ऐसे ही डायरेक्ट दूध डालकर पका लें। तो मैंने डायरेक्ट दूध डालकर इसको पकने दिया है। गैस का फ्लेम हाई रखें और मैंने इसमें कच्चा दूध डाला है। आप चाहें तो कच्चा डाल लें या फिर उबला हुआ दूध डाल लें, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो मैंने इसमें कच्चा दूध डालकर इसको पकने के लिए रख दिया है। हाई फ्लेम पर पकाएंगे। बर्तन आप बड़ा लें क्योंकि गाजर इसमें नीचे दिखें तो हम इसमें आराम से पकाने छोड़ सकते हैं, नहीं तो दूध उबल कर निकल जाएगा। तो बर्तन थोड़ा बड़ा लें। अगर आपका बर्तन छोटा है तो आप इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएं। तो मैंने कढ़ाई थोड़ी बड़ी ली थी तो इसे मैंने हाई फ्लेम पर पकाया था, तो जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगा। लगातार चलाते रहें इसे, दूध और गाजर चिपक जाएंगे वरना नीचे गैस उसमें कढ़ाई में। और बहुत दानेदार हलवा बनकर तैयार होगा ये। हमने इसमें मावा बिल्कुल नहीं डाला है, सिर्फ दूध में पकाया है। तो दूध की क्वांटिटी हमने ज़्यादा ली है, तो ये जब गाढ़ा होगा पकते पकते तो ये बिल्कुल दानेदार हलवा बनकर तैयार होगा। ऐसा लगेगा जैसे आपने इसको मावा में बनाया है। तो साइडों से इसे छुटाते रहें, गाजर जो चिपक जाते हैं साइडों से इसे चलाते रहें, एकदम चम्मच से हटाते रहें इसको। तो हमने इसे गाजर को दूध में पकाया था, चीनी नहीं डाली थी। चीनी इसमें हम अब डालेंगे जब दूध सूख जाएगा, थोड़ा बहुत ही दूध बचा है इसमें। तो हमने इसमें डेढ़ कप चीनी डाल दी है। आप चख लें, डेढ़ कप ही डालें पहले, और कम लग रही हो तो आप बाद में डाल लें। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप और चीनी डाल दें इसमें। फिर इसे हम मिक्स करेंगे चीनी को, तो इस इस चीनी से भी मॉइस्चर रिलीज़ होगा, तो इसमें पानी बनेगा। अब वो दस मिनट में सूख जाएगा पूरा। तो इसे आप हाई फ्लेम पर पकने दें। और जब भी आप gajarkahalwa बनाएं, गाजर लाल वाले लें, उसका हलवा बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए एकदम लाल कलर हो गया गाजर का, चीनी का पानी भी सूख गया है और दूध भी पूरा सूख गया है। हलवा बिल्कुल तैयार है।
तो एक मिनट और हम इसे पकने देंगे। जो थोड़ा बहुत पानी है वो हट जाएगा और साइडों से हलवे को हटा दें आप इसमें से, कढ़ाई में से। अब इसके लिए हम Dry fruits को घी में सेक लेंगे। आप चाहें तो ऐसे ही Dry fruits डाल दें अगर आपने गाजर को घी में सेका है तो। मैंने गाजर में घी नहीं डाला था, हम Dry fruits को घी में सेक के डाल देंगे। तो मैंने एक चम्मच घी लिया है, उसमें इलायची डाल दी है साबुत, और ये हमने Dry fruits काट लिए हैं, काजू, बादाम, पिस्ता और मगज़ ले लिए हैं। तो इलायची को डाल देंगे पहले हम घी में, फिर उसके बाद हम काजू डाल देंगे, बादाम और पिस्ता भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और जो क्रंच क्रंच आता है, हम जब हलवा खाते हैं तो Dry fruits का जो क्रंच आता है वो बहुत ही बढ़िया लगता है। आप चाहें तो किशमिश भी डाल दें इसी में और उसको भी फ्राई करके डाल लें। किशमिश मैंने नहीं डाली है क्योंकि फिर हलवा ज़्यादा टाइम आप रख नहीं सकते हैं, वो ख़राब हो जाता है किशमिश से। अब ये Dry fruits हमने दो मिनट तक इनको अच्छे से सेक लिया था लो फ्लेम पर, फिर इसको गाजर पे डाल दिया है और इसे हलवे को मिक्स कर देंगे हम। अब हम सर्व कर लेंगे इसे और थोड़े बहुत Dry fruits हम ऊपर से डाल देंगे। तो तैयार है gajar ka halwa. आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आपको ये हलवा बहुत पसंद आएगा, आपके घर में सबको पसंद आएगा और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो गया, ज़्यादा टाइम नहीं लगा है और दानेदार हलवा बनकर तैयार हुआ है। ऐसा लगेगा जैसे आपने मावा में बनाया है। ट्राई ज़रूर करिएगा इस रेसिपी को और कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी है मेरी ये गाजर के हलवे की रेसिपी। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।